हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी सुबह सुबह का ये टाइम है और सुबह के इस टाइम पे मैं लग रही हूँ अपने घर के काम करने में। सबसे पहले मैं निकाल रही हूँ झाड़ू और बच्चों के एग्ज़ाम वगैरह चल रहे हैं तो थोड़ा सा जो है मेरा रूटीन हल्का फुल्का सा डगमगाया हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, डगमगाए रूटीन को हम सेट करेंगे और अपनी रूटीन पर आने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि बार बार कोशिशें करने से ही जो है वो कामयाबी मिलती है। और यहाँ पर जो है सुबह सुबह अपने भजन जो है वो चलाए हुए हैं। सात बजे जो है वो दिन निकल गया है और आज वरुण को मैंने स्कूल नहीं भेजा, उसकी छुट्टी कराई हुई थी। तो वरुण के जो है वो एग्ज़ाम चल रहे हैं और मुझे लगा आज शायद प्रिपरेशन हॉलीडे है, लेकिन I think fourth या फिफ्थ क्लास तक जो है अगर एग्ज़ाम से पहले दिन छुट्टी होती है तो बच्चों की छुट्टी नहीं होती है, उनकी क्लासेस वगैरह जो है वो लगती हैं, स्कूल में ही तैयारी वगैरह करवाई जाती है। और मैंने इस चीज़ का ध्यान नहीं दिया और मैंने सोचा मैं घर पर उसकी तैयारी करा लूँगी और मैंने उसकी छुट्टी करा ली थी, इसलिए थोड़ा काम में जो है वो मैं लेट हुई हूँ, थोड़ा सा लेट लगी हूँ। इस वक्त जो है सुबह के सात बजे हैं और पौने सात बजे जो है वो दिन निकलना शुरू होता था। कुछ दिन पहले तक तो साढ़े छः होता था, लेकिन अब पौने सात तक जो है वो शुरू हो गया है। आ, अभी जो है सात बज गए हैं, हल्का फुल्का जो है वो दिन मतलब अच्छे से जो है वो दिन निकल आया है। और खाना जो है फटाफट से मैं सोचा एक बार घर में बासी झाड़ू लगा लेती हूँ, उसके बाद जो है कुछ मैं बनाना शुरू करूँगी, बच्चों के लिए कुछ बनाऊँगी। और आजकल थोड़ा सा बिजी शेड्यूल होने के कारण जो है, जैसे मैंने बताया कि काम डगमगाया हुआ है, कभी कभी हमें काम जो है वो बहुत भारी लगने लग जाते हैं, हम औरतों को समझ नहीं पाता कि कैसे मैनेज करें, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई और एग्ज़ाम टाइम पे इतनी ज़्यादा प्रेशर हो जाता है। और ख़ासकर जब घर में दो बच्चे होते हैं ना और एक छोटा बच्चा होता है वो दूसरे को पढ़ने भी ना दे, करे तो कैसे करे। और मतलब बहुत बार मेरे पास जो है वो कमेंट आते हैं, दीदी मैं भी इतनी पढ़ी लिखी हूँ लेकिन मैं जॉब नहीं कर पाती, जैसे आप घर पे बैठे हो वैसे मैं भी घर बैठी हूँ, बच्चों को पाल रही हूँ, ये वो, मतलब बहुत सारी मेरे से रिलेटेड जो है स्टोरी जो है वो सामने जो है वो आती हैं। लेकिन मैं एक ही बात जो है वो कहना चाहूँगी कि एक ना एक कमेंट मेरे पास मैसेज भी आया था व्हाट्सएप पे कि मैं करूँ तो क्या करूँ, मेरे से रिलेटेड मेरे जैसी सेम लगभग महिलाओं की स्टोरी जो है वो सेम ही होती है। तो क्या होता है ना कि हमारी शादी, हम तो पहली बार तो ये सोचने की ज़रूरत है कि हमारी शादी किससे हुई है, हमारी शादी घर से हुई है या हस्बैंड से हुई है या घर की ज़िम्मेदारियों से हुई है। हमारी शादी जिस परिवार में होती है, हम औरतों की क्या होता है कि चाहे वो शादी घर से हो या परिवार से हो या किसी आदमी से हो, घर की मतलब कहने का मतलब शादी तो आदमी से ही होती है, लेकिन उसके साथ साथ मतलब औरतों की ज़िम्मेदारी ऑटोमेटिक बन जाती है कि वो अपने घर की ज़िम्मेदारियां जो है वो अच्छे से निभाए, चाहे वो एक बड़ी से बड़ी पोस्ट पे क्यों ना हो। चाहे अपने घर की ज़िम्मेदारियां निभाने के लिए मैंने बहुत लोगों को देखा है, बहुत लेडीज़ को देखा है, अपनी ज़िम्मेदारियां निभाने के चक्कर में उनको अपने बच्चे पालने के लिए अपनी नौकरी छोड़नी पड़ती है। और एक एक अच्छी तरह जब आपके घर में कोई बड़ा बुज़ुर्ग भी नहीं है दो आप हस्बैंड वाइफ हैं और एक अच्छे बच्चे के लालन पालन के लिए, अच्छे परवरिश के लिए, अच्छी एजुकेशन देने के लिए एक को अपनी जॉब की सेक्रीफाइस देना ज़रूरी ही ज़रूरी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है आप खाली हैं घर में और आप कुछ भी नहीं कर रही हैं। आप अपने आप को, क्योंकि काम हमारे घर में सुबह होता है, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का काम दोपहर को होता है और फिर रात को काम होता है, तो बीचे बीच का जो हमारा टाइम बच जाता है उसमें आप यूट्यूब कर सकती हैं। अगर आप यूट्यूब नहीं करना चाहती हैं तो आपकी, आप ये देखिए आपके अंदर फेवरेट हॉबी आपकी कौन सी है, आप अपनी उस हॉबी को उस कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आपको गार्डनिंग का शौक़ है आप तो अपने घर में पौधे लगा सकते हैं, और इस तरह सर्दी के मौसम में तो इतने अच्छे अच्छे प्लांट मिलते हैं ना, बहुत अच्छे अच्छे अलग अलग तरह के फ्लावर जो है वो मिलते हैं, आप वो कर सकते हैं। अगर आपको डीआईवाई का शौक़ है तो आप वो कर सकते हैं, कुछ क्रिएशन वगैरह का शौक़ है तो आप वो कर सकते हैं। अगर आपको कुछ हल्की फुल्की ज्वेलरी वगैरह बनाने का शौक़ है, आजकल तो ये बिज़नेस बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, जिनको भी डीआईवाई वगैरह करने आते हैं या हल्की फुल्की ज्वेलरी वगैरह बनानी आती है तो वो जो है आजकल क्या है कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। हर कोई अपना बिज़नेस जो है, चाहे वो छोटे उसमें ऑर्डर ले रहा है, लेकिन अपना बिज़नेस जो है घर बैठे शुरू कर रहा है। अपने लिए क्या है कि फिर एक शिकायत क्या होती है कि कई बार क्या होता है कि छोटे बच्चों में टाइम नहीं मिल पाता है। आप अपने लिए अपने काम को सेग्रीगेट कर सकते हैं, अलग अलग चीज़ों में बांट सकते हैं। अगर आप अपने बच्चों को घर रहकर पाल रही हैं तो अपने लिए भी कुछ घर बैठे भी करना चाहती हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं, आप अपना काम किसी और को दे सकते हैं। आप इसका कहने का मतलब है कि आप अपने घर में एक हाउस हेल्पर लगा सकती हैं। हाउस हेल्पर लगाने का मतलब ये है कि आप किसी को काम दे रही हैं उनके घर का खर्च चलाने के लिए। अगर वो आपके घर पे काम करने आ रहे हैं तो वो आपको उनको पैसा दे रहे हैं, उनका वो काम कमा कर एक मतलब कहने को एक इंसान को आप जो है वो नौकरी दे रही हैं और उस काम को आप दूसरे टाइम मतलब अपना जो है मनपसंद का काम करने के लिए जो है वो निकाल रही हैं। चाहे वो आप बिजनेस घर बैठे कुछ करना चाह रही हैं, कोई भी क्रिएशन करना चाहती हैं, कुछ भी करना चाहती हैं। अगर आपको अपने आप को कुछ, बहुत सारी आजकल योगा क्लासेस भी ऑनलाइन लगती है। अगर आपको डांस का शौक़ है, ऑनलाइन डांस क्लासेस वगैरह चलती है, शॉर्ट्स और रील बहुत ज़्यादा बनती हैं डांस के, बहुत ज़्यादा इंस्टाग्राम पे या अलग अलग ऐप्स पे जो है डांस वगैरह से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस जो है वो आती हैं, योगा क्लासेस वगैरह की आती हैं, बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं जो अगर आप, कहने का मतलब है कि आप जो करना चाहती हैं आपके घर में अगर आप किसी और को काम देंगी थोड़ा बहुत, उससे दूसरे का घर का खर्चा भी चलेगा, आप किसी को नौकरी भी देंगे और अपने मन का इच्छे का भी जो है वो कर पाएंगी। साथ साथ में जो है आप बच्चों को भी अच्छे सी परवरिश दे पाएंगी। अपना टाइम टेबल मैनेज करें जैसा भी करना है। तो यहाँ पर जो है अपना वो लग गया, आप ये सोचेंगे मैं दोबारा झाड़ू क्यों निकाल रही हूँ, क्योंकि वो लग गया था, गीज़र भी जो है वो लग गया। और आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आए थे टीवी से रिलेटेड कि कॉन्ग्रेचुलेशन दीदी, thank you so much. तो वो गीज़र वगैरह लगा है ना, तो वहाँ पे बहुत सारा कचरा फैल गया था और बच्चों ने खाना वगैरह खाया था तो भी बहुत कुछ फैला हुआ है। वरुण पढ़ाई कर रहा था, थोड़ी देर बाहर धूप में टहलेगा, तो इसलिए जो है सारा सामान ये फैला पड़ा। तो मैंने सोचा एक बार झाड़ू जो है वो अच्छे से फिर से पूरे घर में जो है वो लगा देती हूँ। और क्या होता है ना कि बार बार एक चीज़ को अपने घर को जो है ना एक बार जो फैला पड़ा है ना, जैसे अभी मैं हाथ के हाथ संगवा रही हूँ काम करने के, मतलब काम करने के बाद भी अगर दोबारा फैल रहा है, अभी मैं पीछे बिस्तर भी सेट करके आई हूँ, तो आप अपना जैसे लेटे हुए हैं, सर्दी में क्या होता है जब भी हमें मौका मिलता है हम बिस्तर में घुसने की कोशिश करते हैं कि हम लेट जाएँ, आराम करें, ठंड लगती है। तो जब भी काम करने के लिए वापस उठे तो अपना बिस्तर अच्छे से सेट करके उठे। तो वरुण थोड़ी देर पहले यहाँ लेटा हुआ था तो मैंने बिस्तर को भी साथ साथ में सेट कर दिया, नीचे आ गई हूँ क्योंकि दो घंटे के बाद मैंने उसको ब्रेक दिया, तो मैंने सोचा अपने काम भी ये जो है वो सारे मैं कर लेती हूँ। झाड़ू वगैरह नीचे निकालना है, विंटर की मॉर्निंग क्लीनिंग फ़िलहाल जो है मैं कर रही हूँ, क्योंकि नीचे क्या है कि मतलब आप अपने लिए टाइम निकालना चाहते हैं तो दो तीन दिन में आ, मतलब आप ये जैसे मेरा डबल स्टोरी घर है तो नीचे इतना वो रहता नहीं है, गाड़ी आती है तब ज़्यादा गंदगी होती है, बच्चे बहुत ज़्यादा जो है वो खेलते हैं ना अंदर तब बहुत ज़्यादा रेत मिट्टी जो है वो होती है। अदरवाइज नीचे भी जो है वो एक दिन छोड़ा आप एक दिन काम कर सकते हैं। अगर ऊपर का है, अगर आप हाउस हेल्पर नहीं लगाना चाहते हैं तो पोछा वगैरह एक दिन छोड़ एक दिन लगा सकते हैं। नीचे आप अपने घर में काफ़ी सारे सर्दी से बचने के लिए काफ़ी सारे मैट वगैरह रग वगैरह होते हैं वो बिछा सकते हैं। इससे क्या होगा कि बच्चों को भी ठंड नहीं लगेगी और अब काम जो है फर्श वगैरह भी इतना ज़्यादा गंदा नहीं होगा कि आपको डेली बेसिस पे रगड़ रगड़ के झाड़ू पोछा वगैरह ऐसा कुछ करने की ज़रूरत पड़े। तो विंटर की क्लीनिंग मेरी जो है वो हो रही है। I hope मैंने जो कोशिश कोशिश करी है कि मैं अच्छे से सारी चीज़ें आप लोगों को मैं एक्सप्लेन कर पाऊँ। और जब घर में छोटे बच्चे बच्चे होते हैं ना तो खासकर आप उस टाइम पे अपनी हॉबीज़ वगैरह को कंटिन्यू करने के लिए आपको एक हेल्पर की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, चाहे कुछ हो जाए। अगर आप हेल्पर नहीं रखोगे तो आप अपनी हॉबीज़ को भूल जाओ, फिर आपको यही समझ आएगा कि मैं क्या सिर्फ मेरी शादी इसी काम से हुई है क्या, मैं सिर्फ ये झाड़ू पोछा करने के लिए बनी हूँ क्या, अपना सब कुछ मैंने सेक्रीफाइस कर दिया, अब मैं करूँ तो मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, कैसे सारी चीज़, बहुत सारी नेगेटिव थॉट्स आपके मन में जो है वो आने वाले हैं। तो इन सारी चीज़ों को भूल जाओ। अगर आप एक हेल्प ले सकते हो ज़रूर ले लो कि हाउस हेल्पर की। और यहाँ पर जो है दिवाली के बाद डीप क्लीनिंग भी मैंने अच्छे से कर दी है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है ना, हम कई बार आदत होती है कि दिवाली के बाद डीप क्लीनिंग कभी होली पे करते हैं, फिर वापस दिवाली पे नंबर आता है। लेकिन मैं थोड़ा सा जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं करती ही रहती हूँ। अभी लंच का टाइम हो गया, बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ मूंग दाल का चीला। और आजकल जो है चीला वगैरह चाहे मूंग दाल का है या फिर ग्रीन वाली दाल है, साबुत दाल है, किसी भी तरह का दाल का आप बनाते हो ना, बहुत ही हेल्दी होता है बच्चों के लिए। और बच्चों को इस टाइम पे जो है माइंड को एक्टिव रखने के लिए हर मतलब लाइफ में क्या होता है ना, ये बेसिक स्टेज है और इस स्टेज पे हम अच्छे से पूर्ण पोषण नहीं देंगे पूरा तो बच्चे कैसे एक्टिव रहेंगे। तो उन चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अच्छे से जो उनको पूरा न्यूट्रिशन जो है वो दिया जाए। तो यहाँ पर जो है मैं पनीर का चीला जो है, स्टफ़ चीला जो वो बना रही हूँ बच्चों के लिए। और ईमान के पापा भी आ गए थे कुछ देर के लिए, उनको कुछ काम था तो वो आए थे। तो साथ में उनको भी लंच में जो है वो पनीर का चीला ही मैं देने वाली हूँ, मूंग दाल का चीला। और बस यहाँ पे एंजॉय करेंगे अपना लंच, थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, फिर वही बच्चों का ले जाने का टाइम हो जाएगा। अभी व्लॉग एंड करेंगे यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना।